करेंगे चालीस रुपये किलो आलू है, पहले सुन लीजिए, मुख्य सब्जी चालीस या आलू का सब्जी है। एक बताइए, गरीब आदमी के दरवाजा पर अगर दो को कुटुम्ब आ जाए तो उसको चालीस गो रुपया नहीं होगा जो वह आदमी आलू खरीद के सब कुटुम्ब को खिलाएगा। सुन लीजिए, यह महंगाई पर सरकार बनती है महंगाई घटाने के लिए, यह कि देश छूने के लिए नहीं।
मैं पेशे से इंजीनियर हूँ और दस साल से मैं नौकरी कर रहा हूँ बाहर। हम चाहते हैं कि मेरे को घर पे रोज़गार मिले, नहीं कि हाँ मतलब दस साल, बीस साल, तीस साल हम यदि बाहर ही करते हैं तो मेरा यहाँ पे परिवार है, उसको छोड़ के कब तक हम बाहर रहेंगे।
कौन सा इंजीनियर है आप?
हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं।
गाँव में जाइए, गाँव धरातल स्तर पर जाइए, वार्ड में जाइए, उस वार्ड में जाके देखिए जो जिस वार्ड में 20 लाख का योजना दिया गया, क्या वो घर हर एक घर में पानी पहुँचता?
नमस्कार, आप देख रहे हैं Mithila Dastak. Mithila Dastak की टीम आज बिस्फी विधानसभा में चुनावी सरगर्मी जानकारी के लिए पहुंचे हैं। यहाँ हजमा चौक पर उपस्थित है, मलंगिया गांव है और मलंगिया गांव का ये फेमस चौक है हजमा चौक। तो निश्चित रूप से किसी न किसी हजाम भाई के नाम के ऊपर रखा गया है। और इस चुनाव की सरगर्मी 2020 की सरगर्मी किस प्रकार का है, यहाँ हम लोगों से बात करेंगे और जानकारी लेंगे कि इस बार का चुनावी मूड क्या है, किस वर्तमान सरकार एनडीए की केंद्र में है और बिहार में भी है, तो इन दोनों की सरकार रहने के बावजूद भी 15 साल से लगातार nitish kumar सरकार में है और tejashwi भी चुनावी सभा में अपने को मुख्यमंत्री का दावेदार मान रहे हैं। तो ऐसे में कौन सा फेस सबसे ज़्यादा प्रभावित कर रहा है इस बार के चुनाव में?
tejashwi यादव।
ऐसा क्यों लग रहा है कि tejashwi यादव ही इस चुनाव का सबसे अ, अ, पसंदीदा और चमकदार चेहरा है?
बाढ़ में भी, कोरोना वायरस में भी जितना वो मेहनत किए हैं, जितना पब्लिक को सहायता किए हैं, उतना तो मुख्यमंत्री मुख्य, nitish kumar रहते हुए भी नहीं किए हैं बिहार के जनता को।
अच्छा, tejashwi यादव की लगातार आप बात कर रहे हैं तो हम tejashwi यादव पर एक और क्वेश्चन करेंगे कि बाढ़ के समय में, कोरोना काल के समय में उन्होंने लोगों को सहायता किया, तो क्या ऐसा ही दमखम अगले पाँच साल के लिए जब मुख्यमंत्री के लिए तौर पे आएंगे तो बिहार के जनता के साथ रहेंगे?
इससे भी ज़्यादा दमखम में रहेंगे। यदि अभी नहीं है, जितना दमखम में है, जीतने के बाद, सरकार बनने के बाद इससे भी ज़्यादा दमखम में रहेंगे वो, एकदम पूरा विश्वास है।
कहीं ऐसा नहीं कि हो, जोश में होश खो जाए, चूंकि युवा है तो युवा में एक शक्ति हो, जरूर होती है, लेकिन बहुत ज-, जल्दीबाजी में, अ, कोई ना कोई निर्णय ले लेते हैं, तो ऐसा जल्दबाजी वाला कोई निर्णय नहीं ना लिए हैं?
ऐसा जल्दबाजी वाला कोई निर्णय नहीं है। एक tejashwi यादव के पीछे देखिए आज कितना केंद्र से लेके प्रधानमंत्री, दूसरे राज्य का मुख्यमंत्री भी इनके पीछे पड़ा है। उतना ताकत है इनमें, 28 वर्ष की उम्र के लड़का में जहाँ सबको पीछे कर रखा है।
ऐसा कौन सा मुद्दा है जिसको लेकर के तमाम जो आप कह रहे हैं कि विपक्षी उनके पीछे दौड़ रहा है, ऐसा कौन सा मुद्दा है?
मुद्दे ही है, बिहार में 15 साल nitish kumar रहे हैं, शुरू में विकास किए nitish kumar जी, ऐसा नहीं है, लेकिन इस 10 साल में nitish kumar जी विकास किए हैं, लेकिन जो भी हुआ जल नल सात निश्चय योजना, बिहार में हर एक पंचायत में, हर एक वार्ड में ये बीस बीस लाख का योजना दिया, एक भी सक्सेस कहीं पूरे बिहार में हमको दिखा दे। हम लोग भी पूरे मतलब काम करते देखते हैं, कहीं भी कोई ये नहीं है।
क्या बात करते हैं, लगातार चुनावी सभा में nitish kumar जी सात निश्चय योजना, गली नाली योजना, इन तमाम मुद्दों पर, शिक्षा के न-, योजना पर जो है सो बात कर रहे हैं, साथ में किसान क्रेडिट कार्ड पर का बात कर रहे हैं, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड पर बात कर रहे हैं। आप कहते हैं कि कोई विकास नहीं दिखाई दे रहा है।
आप गांव में जाइए, गांव धरातल स्तर पर जाइए, वार्ड में जाइए, उस वार्ड में जाके देखिए जो जिस वार्ड में बीस लाख का योजना दिया गया, क्या वो घर हर एक घर में पानी पहुंचता है? जाके वहाँ धरातल स्तर पर जाइए, जमीनी स्तर पर जाके देखिए, जो nitish kumar का जो भी योजना है क्या वो, वो मिला है? हरियाली योजना में एक ब्लॉक में करोड़ के करोड़ रुपया बहा दिया, लेकिन फायदा किसको हुआ? कमीशन nitish kumar को गया, का, काम नहीं हुआ। हरियाली योजना एक भी रहिका ब्लॉक में जाइए, हम लोग रहिका ब्लॉक के अंदर आते हैं, जाके देखिए कहीं कुछ नहीं मिलेगा आपको।
क्या नाम है आपका?
राम भरोस राम।
जी, तो राम भरोस जी, आप, अ, दलित समाज से हैं क्या?
जी जी जी।
तो इस बार के चुनाव में किस प्रकार का सरगर्मी है आपके विधानसभा बिस्फी में?
देखिए, बिस्फी में हम लोग सरकार बदलना चाहते हैं और इसलिए बदलना चाहते हैं कि जो सरकार बार-बार सरकार बनती है वह जनता के तरफ, जनता के तरफ ध्यान नहीं देते हैं।
आप लोग आइए, इधर आइए, इधर आइए।
इसलिए हम लोग पाँच साल के लिए बदलाव करते हैं। अगर tejashwi अगर गलत करेंगे तो उसको भी बदलने में हम लोग को टाइम नहीं लगेगा। यह जनता के निर्णय है।
बहुत बहुत बड़ा बात आपने इस बार चुनावी मुद्दा को लेकर के कहे हैं कि पंद्रह साल से हम लोग नीतीश को झेले हैं या नीतीश को मौका दिए हैं, और पाँच साल के लिए हम tejashwi को समय दे रहे हैं, मौका मिलेगा, अच्छा काम नहीं करेगा तो हम उसे बदलने का भी मादा रखते हैं। ऐसा ही कुछ कहना है।
देखिए, यह नीतीश जी के सरकार में हम लोग किसी सरकार को गिला शिकवा नहीं कहते हैं। हम लोग जो धरातल पर है वही बात बोलते हैं। हम लोग यहाँ से जो गरीब आदमी यहाँ से अगर प्रखंड में किसी बात को लेकर जाए, बिना पैसा का काम नहीं होता है। सरकार लंबी लंबी भाषण कर रहे हैं बड़ा बड़ा मंच पर कि हमने सात निश्चय के तहत जल नल लगवाया। आप चैनल चलाते हैं, आप, आप ही गांव के मुआयना कर लीजिए और देखिए गांव के अंदर में जो किसी को टोटी में पानी गया, टंकी तो खड़ा हो गया।
निश्चित रूप से मुआयना करेंगे आफ्टर चुनाव।
सुन लीजिए सर, आप देख लीजिए टंकी बना हुआ है, उसमें एक भी नल लगा हुआ है, किसी में पानी नहीं जाता है। सरकार कहते हैं कि हम स्वच्छ पानी आपको जो है सो हम दे रहे हैं, लेकिन हमको तो लग रहा है कि वो पानी अगर लोग पिए तो ये बीमारी क्या बचाएगा, और बीमार लोग हो जाएगा। इस तरीका का स्थिति आपको देहात में मिलेगा। दूसरी बात रहा मुद्दा विकास की, तो विकास नीतीश जी के समय हुआ, ये बात नहीं है, लेकिन हम लोग अब सरकार इसलिए बदलना चाहते हैं कि पढ़ लिख करके जो हम लोग को बाल बच्चा है पढ़ा तो, दलित समाज रहते हुए पढ़ा, लेकिन वह सरकार कहती है कि देखो भाई पढ़ लिख करके तुम लोग पकौड़ा का दुकान करो। अब एक बात बताए, आप चैनल चलाते हैं, पढ़ लिख करके चैनल क्यों चलाते हैं? अब एक बात सुनिए, दिमाग है तब चलाते हैं। आप पढ़ लिख करके आप काहे नहीं होटल करके आप आप जैसे पकौड़ा छानते हैं, अच्छा चलता। काहे के लिए आप चैनल चलाते
देखते हैं किस प्रकार का रोष है और ये रोष जो बेरोजगारी का रोष है, जो सरकार के अंदर में जो है, उस रोष को इन्होंने राम जी जो है सो रख रहे हैं।
बस यही बात
तो निश्चित रूप से और पूछना चाहेंगे कि बेरोजगारी के साथ में और कौन कौन सी समस्या है जो सरकार से आप रखना चाहते हैं?
समस्या है इसलिए कि हम लोग यहाँ से प्लान करते थे दिल्ली, पंजाब, हरियाणा। पहले सुन लीजिए, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा जिस समय में रेलवे का टिकट हम लोग तीन सौ रुपया में या दो सौ रुपया में दिल्ली पहुंचते थे, अब हम लोग को दो सौ रुपया लग रहा है। यहाँ भुखमरी की स्थिति है, पाँच किलो तो सरकार दाना देती है कि हम फ्री में पाँच किलो दिए। अब एक बात बताइए
सुनिए एक मिनट बात, लगातार जहाँ भी गए हैं दलित बस्ती में लोग यही कह रहे हैं कि यदि नीतीश केंद्र सरकार यानी मोदी जी नहीं रहते तो हम लोग भूखे मर जाते, पाँच किलो अनाज दिया है इसलिए हमको वोट देंगे।
सर, सुना जाए हम लोग को समाज से ज़्यादा मूर्ख मिलेगा, यह बात को सुन लीजिए। अभी इलेक्शन का ठेकेदार घूरता है, सब लोग को दबाव दे करके पढ़ाता है कि भाई तुम लोग ये करो, यह हुआ ये हुआ। लेकिन एक बात बताइए, पाँच किलो दाना चावल मिलता है या गेहूं मिलता है, उसको हम लोग खा करके जिंदा नहीं रहेंगे। चालीस रुपये किलो आलू है, पहले सुन लीजिए, मुख्य सब्जी चालीस या आलू का सब्जी है। एक बताइए, गरीब आदमी के दरवाजा पर अगर दो को कुटुम्ब आ जाए तो उसको चालीस गो रुपया नहीं होगा जो वह आदमी आलू खरीद के सब कुटुम्ब को खिलाएगा। सुन लीजिए, यह महंगाई पर सरकार बनती है महंगाई घटाने के लिए, यह कि देश छूने के लिए नहीं। जिस आपके पास में अस्सी हजार पचहत्तर हजार रुपया वेतन है तो आपको आलू एक सौ रुपये किलो हो जाए, कोई फर्क नहीं है।
मतलब गरीबों के घर से आलू प्याज जो है महंगाई के कारण गायब हो चुका है।
जी, अगर सरकार हमको चावल सिर्फ फांकने के लिए दे, क्या उससे गुजारा जाने वाला है? एक सौ बीस रुपये किलो दाल हो गया, हम लोग का थाली में दाल आएगा। अगर प्याज भी अगर उसमें हम नीमक मिला करके भी खाते, वो भी प्याज अस्सी रुपये किलो बिकता है, क्या वही खा करके हम लोग जीवित रहेंगे? हाँ, सरकार लंबी लंबी भाषण करते हैं।
आपकी तकलीफ और क्या क्या है जो पंद्रह साल से ये वर्तमान सरकार nitish kumar की है, पंद्रह साल पीछे rjd की भी सरकार रही है और ये दोनों के बीच में लगातार नेट टू नेट फाइट हो रहा है, तो ऐसे में किसको पसंद करना चाहते हैं?
ठीक है, rjd की सरकार रही है, कांग्रेस की सरकार रही है, नीतीश बाबू की सरकार रही है, यहाँ का जो उद्योग है साफ चौपट हो गया। रैयाम, लोहट, सकरी, मुक्तापुर, पेपर मिल, पंडौल जो है सूता मिल, ये सब कहाँ चला गया मिथिलांचल का।
लगातार आपको बत-, Mithila Dastak बताने जा रही है कि जो बिहार का और खासकर मिथिलांचल का जो विकास है वो पेपर मिल के माध्यम से था, जूट मिल के माध्यम से था। इसके बाद गन्ना जो हम लोग के यहाँ उत्पादन होता है उसका जो सो चीनी जितने भी मिल है वो तमाम मिल जो है सो बंद पड़ा हुआ है। ऐसे में निश्चित रूप से युवाओं में बेरोजगारी जो है सो धकेलना इन चीनी मिल का या जो भी मिल है बंद होना निश्चित रूप से सुनिश्चित करता है। तो ऐसे में आप किस सरकार से उम्मीद करते हैं कि ये जो आप बंद देख रहे हैं वो खुल जाएगी?
हम हम लोग देख रहे हैं कि कांग्रेस की सरकार थी तो मिल घींच तीर के चलता था। गन्ना का पुर्जी से लोग बंधक रख के जेवर की तरह पैसा निकालता था, बेटी बेटा का ब्याह करता था, बाप माई का श्राद्ध करता था। पेपर ये गन्ना मिल बंद होने से यहाँ का किसान ये बिल्कुल ये हो गया, अपाहिज हो गया। दूसरी बात है कि गन्ना की खेती यहाँ हो जाती थी, उपज अच्छा होता था, लोगों को पैसा अच्छा मिल जाता था। अब आप चारों तरफ़ जाके देखिए हम लोगों के इलाके में तो कोई चीज़ नहीं, कोई फ़सल नहीं है, न धान होता है, न ढंग का गेहूँ होता है, न सब्ज़ी होता है। यहाँ तो लोग सब्ज़ी खेती करने वाले हैं। तो इस सारी मुद्दा जो है रैया मिल को बेच दिया गया, लोहट को तो लोगों ने बचा के रखा, कल पुर्जा को।
आइए बाबा इधर आइए।
तो इस सब जो दुख का दर्द है वो नीतीश जी कभी झेले नहीं, देखे नहीं, और बोल के गए थे यदि रैया मिल नहीं चलेगी तो हम वोट मांगने नहीं आएँगे।
आप जो कहना चाहते हैं निश्चित रूप से खुलकर बताइए।
मैं पेशे से इंजीनियर हूँ और दस साल से मैं नौकरी कर रहा हूँ बाहर। हम चाहते हैं कि मेरे को घर पे रोज़गार मिले, नहीं कि हाँ मतलब दस साल, बीस साल, तीस साल हम यदि बाहर ही करते हैं तो मेरा यहाँ पे परिवार है, उसको छोड़ के कब तक हम बाहर रहेंगे।
कौन सा इंजीनियर है आप?
हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं,
और डिग्रीधारी हैं या डिप्लोमा?
डिग्री बीटेक किए हुए हैं यूनिवर्सिटी।
डिग्रीधारी हैं, देख रहे हैं ना, डिग्रीधारी है और 10 साल से बाहर में खट रहे हैं। ऐसा पढ़ाई कौन सा है जिसके कारण आपको नाकामी या, या हासिल मिल रहा है?
वही बोल रहे हैं ना, तो ये जो अभी तेजस्वी बोला है दस लाख देंगे तो हम लोग उस पर इनको वोट देंगे।
माने एक आशा जगी है कि तेजस्वी जो कहा है 10 लाख, तो 19 लाख तो आपको एनडीए भी देने के लिए तैयार है।
उन्नीस लाख बाद में घोषणा किया है ना, वो तो दो करोड़ पहले भी किया था।
ओ तो मतलब दो करोड़ पर विश्वास नहीं है, इसलिए 19 लाख पे भी विश्वास नहीं है।
कैसे होगा? वो पंद्रह लाख बोला था, अकाउंट में अभी तक तो नहीं आया है।
क्या नाम है आपका?
राम भरोस सिंह।
राम भरोस सिंह। इस बार किसको वोट दे रहे हैं?
rjd को दे रहे हैं।
rjd को दे रहे हैं। कौन कास्ट से आप लोग? कुशवाहा कुशवाहा है क्या?
हम कुछ हाँ कुशवाहा है।
वो तो कुशवाहा है, तो upendra kushwaha भी है, दूसरा बात है nitish kumar भी है, तो ऐसे में किस चेहरा, आप कौन सा चेहरा पसंद?
upendra kushwaha जो है दल बदलू ने नेता है, इसीलिए हम उसे नहीं, नहीं चाह रहे हैं।
पंद्रह साल से nitish kumar भी है, तो उनको क्यों नहीं पसंद कर रहे हैं?
nitish kumar है, nitish kumar पाँच साल काम किया, दस साल में कुछ नहीं किया है।
क्या नाम है बाबा?
लखन पासवान।
ओ पासवान जी, तो इस बार चिराग पासवान भी है, tejashwi भी है, इधर क्या कहते हैं पंद्रह साल से nitish kumar भी है, तो इस बार किसको वोट दे रहे हैं?
इस बार इस बार तो हम सब तो ई अथी दै कऽ राशन कार्डके दाना दै हेतै तकर देबै।
हम्म। राशन कार्ड के दाना देंगे, इसको देंगे, मतलब मोदी जी को देंगे।
हाँ हाँ हाँ
अच्छा, राम मंदिर भी बना दिया है, नहीं इसलिए वोट देंगे।
हाँ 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 हाँ।